जब से चुनाव का परिणाम आया है तब से एक सवाल बहुत ज़ादा सियासी गलियारों में और आम लोगों के बीच में भी चर्चा का है पांच साल क्या पूरे नहीं कर पाएगी NDA सरकार? पांच सालों में पीए मोधी और उनके सरकार के सामने कौन सी बड़ी चुनोतियां होंगी इसका जिकर हम कोशिश करते हैं इस वीडियो में बताने की इसके लावा क्या INDIA गडबंधन मोधी सरकार को गिरा सकता है? उचित वक्त के इंतजार का आखिर मतलब क्या है? दरसल प्रधान मंतरी नरेंदर मोधी ने तीसरी बार देश में अपनी सरकार बना ली है उनका मंतरी मंडल भी पूरी तरह से तयार है पूर्टफोलियो उसका बटवारा हो गया है राजनेतिक जानकारों का कहना है कि पात साल के लिए मोधी सरकार पूरी तरह से तयार है ले सियासी गलियारों में वक्त सबसे ज़्यादा माइने रखता है और उचित वक्त का इंतजार इस बात के भी कई सारे माइने निकाले जाएंगे, माइने तलाशे जा रहे हैं राजनेतिक जानकारों के माने तो विपक्ष की ओर से किये गए इशारों के बहुत बड़े मतलब कहाई, तो यहां तक जा रहा है कि अगर एंडिये की 2024 वाली सरकार 2019 की तरफ फैसले लेती है, तो विपक्ष उसे कमजोर कर देगा और हर संभव कोशिश करेगा, यही नहीं सिय इंडी गडबंधन विपक्ष में बैठेगा, महतपून बात यह रही कि कॉंग्रस पार्टी के रास्टी अधिश मलिकार जुन खरगे ने कहा कि पेम मोदी के नित्रित वाली बीजेपी के फासिवाद साशन के खिलाफ लडाई जारी रहेगी, उन्होंने कहा कि देश की जन जानकारों के लिए, राजनितिक पंडितों के लिए और नेताओं के लिए भी सोचने का विशय बन गया, राजनितिक जानकार कहते हैं कि इसका मतलब यह है कि विपक्षप केंद्र सरकार की ऐसी कोई भी योजना, कोई भी फैसला उसको सामान्य तोर पर नहीं लेने देगी बीजेपी के पास परयाप नमबर थे, इसलिए बड़े फैसले लिए भी गए, विपक्षिस बार भारती जंता पार्टी की इसी कमजोर नस को अपनी बड़ी ताकत बनाने के फिराक में है, वरिश जानकार ये भी कहते हैं कि इस बात को बिलकुल कमतर नहीं आखना चाहिए कि बीजेपी के साथ वाले कई दल पहले भी यूपीए के सायोगी थे, क्योंकि अब यूपीए खत्म हो चुका है, आई एंडिया ये गड़वंधन मन गया है, तो उसमें अभी भी महागडवंधन के कई दल शामिल है, इन दलों में सबसे बड़ा नाम ना सिर्फ चंद्रबाबु नाइडू, सीबी नाइडू, विपक्षी दलों के करीब भी पाय जाते हैं, माने जाते हैं, चंद्रबाबु नाइडू के लिए कहा जाता है कि शरत्पवार से उनकी निकटता है, चंद्रबाबु नाइडू के लिए कहा जाता है कि अखिलेश यादव से उनकी निकटता है विपक्षी दल इसको अपनी ताकत भी मान रहे हैं हला कि अंद्रपरदेश और तेलंगाना के बटवारे को लेकर राजी की जनता अभी भी कॉंग्रेस से नाराज है ऐसी दशा में टीडीपी का कॉंग्रेस वाले गडबंधन में जाना ऐसा लगता नहीं कि बहुत तुरंत यह दिखाई पड़ेगा लेकिन राजनिती संभावनाओं का खेल है कुछ भी हो सकता है विपक्ष के गडबंधन में अन्य राजनितिक दलों की टीडीपी से निकटता और विचारधारा में कुछ हद तक की समानता हैं इस बयान को मजबूती देती हैं कि हम उचित वक्त आने पर बताएंगे राजनितिक गलियारों में चर्चाएं इस बात की भी खूब हो रही है कि आखिर उचित समय क्या अल्टिमेटम है क्या उचित समय ये जो विपक्ष की तरफ से कहा गया है ये वो वक्त है जब आई एंडिया ये गडबंधन एंडिये की सर तकदल टीडीपी अल्प संक्यकों को खास दोर से मुस्लिमों को एक अलग सौफ्ट कॉर्नर लेकर चलती है उनके लिए गोशना आए उनके गोशना पत्र में दिखाई पड़ती है जो की बीजेपी इससे शायद थोड़ा सा अलग राय रखती हुई नजर आएगी हो सकता ह पांत साल में खटपड दिखाई पड़े एंडिये के सरकार लिये जाने के बाद या एंडिये के सरकार बनने के बाद जो फैसले लिये जा रहे हैं उसमें टकराव की स्थिती भी आ सकती है जो बीजेपी के मुख्य एजेंडे में शामिल है राजनितिक जानकार कहते हैं कि उचित समय की बाद विपक्ष ने सही तरीके से की है, वो ऐसे ही एक्षण हो सकते हैं, यानि बड़े फैसलों के वक्ट गडबंधन के प्रमुक राजनितिक दलो पर विपक्ष की मजबूत नजर रहेगी और विपक्ष वहां सयोग नहीं करेगा। बात ये भी सच है कि चंद्रा बभु नाइडू की जितनी निकटता भारती जंता पार्टी के निताओं से है, उतनी ही निकटता आई एंडिया के निताओं से भी है। इसको ही विपक्ष के नेता अपनी मजबूती के तौर पर देखते हुए नजर आते हैं। इसे में किस तरह से सभी निताओं को खुश रखकर देश के विकास को प्रात्मिक्ता दी जाएगी, कैसी योजनाय तयार होंगी, देश में दस साल बाद फिर से गड़बंधन का दौर लोटा है, कैसे विवस्था होगी, ये देखना दिल्चस्प होगा। इंडिये की सरकार के सामने दिखाई पड़ती है। साल मजबूती से सरकार चलाएंगे, भविश्थ के गर में छिपा है, दरसल ये सरकार किस तरह से चलेगी और आई एंडिया ये गड़बंधन का क्या रुक होगा। अगर ये वीडियो यूट्यूब पर देख रहे हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें। और बेल आइकन को दबाना ना भूलें। अगर आप फेस्बुक पर ये वीडियो देख रहे हैं तो हमारे पेज को लाइक करें।